ICAI का ऑफिशियल अनाउंसमेंट बताएंगे CA foundation December 22 student के लिए। ये अनाउंसमेंट सारे स्टूडेंट को देखना चाहिए और अगर आपके पास टाइम नहीं हो तो इस वीडियो को आप बाद में देख ले, लेकिन वीडियो को पूरा लास्ट तक प्लीज़ देखिएगा, because मैं नहीं चाहता हूँ कोई भी कंफ्यूजन हो। आप चाहे तो टू एक्स स्पीड में भी वीडियो को देख सकते हैं, बट वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। जैसे कि आप लोगों को पता है, आप लोगों का एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका और आखिरी डेट है 4 अक्टूबर 2022 और लेट फाइन अगर आप पे करोगे तो 9 अक्टूबर 2022 तक आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल कर सकते हो। अब सारे स्टूडेंट ध्यान से सुनना, अगर आप एग्जाम फॉर्म फिल करोगे, फिल करने के बाद जब आप एग्जाम फॉर्म डाउनलोड करोगे तो दो तरीके से पीडीएफ आएगा। पहला आएगा कि प्रोविजनल फाउंडेशन एग्जामिनेशन दिसंबर 22 और दूसरा ऐसा भी आ सकता है फाउंडेशन एग्जामिनेशन दिसंबर 22 प्रोविजनल नहीं लिखा हो। अब ध्यान से कुछ बातें को सुन लेना। जिन स्टूडेंट का प्रोविजनल लिखा आएगा उनको ट्वेल्थ का मार्कशीट या नहीं तो ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड अपलोड करना पड़ेगा एग्जामिनेशन से पहले, फाउंडेशन एग्जाम से पहले। अगर आप लोग ऐसा नहीं करोगे तो हो सकता है आपका रिजल्ट विथहेल्ड हो जाए। I know कि अब आपके मन में बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा होगा, सारे क्वेश्चन का इसी वीडियो में जवाब दे देंगे। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि इन केस अगर प्रोविजनल आपका एग्जाम फॉर्म होता है तो आपको फाउंडेशन एग्जाम से पहले या तो ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड या नहीं तो ट्वेल्थ का मार्कशीट आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर आप लोग ऐसा नहीं करते हो तो आपका रिजल्ट हो सकता है विथहेल्ड हो जाए, मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ। और एक और बात बताएं, इस स्टूडेंट का ट्वेल्थ का मार्कशीट मैंने ही अपडेट किया था, अपडेट करने के बाद मैंने एग्जाम फॉर्म फिल किया था इस स्टूडेंट का, फिर भी प्रोविजनल आ गया तो मुझे दोबारा से अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आज ssp portal वाले से बात किया, उन्होंने बोला कि आप प्लीज़ दोबारा से अपडेट कर दीजिए। I know कि आप लोग ssp portal पे लॉगिन कर रहे होंगे तो प्रोविजनल के जगह पे एन शो कर रहा होगा, बट आप सीए फाउंडेशन का एग्जाम फॉर्म फिल कर रहे होंगे ना तो उस समय आपका ट्वेल्थ का मार्क्स मिसिंग शो कर रहा होगा जब डैशबोर्ड पे, तो यही रीजन हो सकता है कि आपका प्रोविजनल एग्जाम फॉर्म आ गया हो। तो आप लोग बिल्कुल भी पैनिक ना हो, ट्वेल्थ का मार्कशीट को प्लीज़ एक बार फिर से अपडेट कर दीजिए, 2 से 3 दिन में अपडेट हो जाता है। अपडेट का कोई भी कंफर्मेशन मेल या मैसेज आएगा, कोई भी मेल मैसेज नहीं आएगा। आपका काम क्या है, अपडेट कर देना। अपडेट करने के बाद आप लोग आराम से पढ़ाई करो, इसके बारे में नहीं सोचना। जो लोग रिपीटर स्टूडेंट है उनका यहाँ पे डिटेल शो नहीं कर रहा, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होगा, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, किसी का शो नहीं कर रहा है। और जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं उनका क्या शो करेगा। अब यहाँ पे देखोगे इस स्टूडेंट का प्रोविजनल तो है, लेकिन यहाँ पे ट्वेल्थ का मार्कशीट का डिटेल भी अपडेटेड है। फिर भी जब मेरा बात हुआ ssp portal वाले से तो उन्होंने बोला कि आप एक बार फिर से अपडेट कर दीजिए। ये भी स्टूडेंट का मैंने ही एग्जाम फॉर्म फिल किया था, इसका भी प्रोविजनल ही आया है एग्जाम फॉर्म, और जबकि ये रिपीटर स्टूडेंट है फिर भी इसका ट्वेल्थ का डिटेल नहीं शो कर रहा है। तो जिन भी स्टूडेंट का प्रोविजनल आया और ट्वेल्थ का डिटेल शो नहीं कर रहा है, प्लीज़ आप लोग फाउंडेशन एग्जाम में अपीयर करने से पहले तक एक बार फिर से अपडेट कर दीजिए। हाँ जी, जो लोग अपडेट कर चुके हैं फिर भी अपडेट कर दीजिए अगर आपका प्रोविजनल आया है तो। और जिन स्टूडेंट का नॉर्मल है, फाउंडेशन प्रोविजनल नहीं लिखा हुआ, उनको अपडेट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। आपको फिर भी कोई एडिशनल डाउट हो तो आप प्लीज़ ssp portal वाले से बात कर सकते हो। ssp portal वाले का आपको फ़ोन नंबर और मेल आईडी आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है।
अब आपके मन में क्वेश्चन आ सकता है 12th का मार्कशीट कैसे अपडेट करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपके मन में जो भी डाउट होगा मैंने वीडियो बना दिया, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, ये दोनों स्टूडेंट का मैंने ही एग्जाम फॉर्म फिल किया था, तो एक बार फिर से मैं 12th का मार्कशीट को अपडेट कर दे रहा हूँ। तो एक बार फिर से बोल रहे हैं, आप लोग का भी अगर प्रोविजनल आता है तो प्लीज़ एक बार फिर से अपडेट कर दीजिए, ज़्यादा इसके बारे में ना सोचिए। बस आपका काम क्या है, अपडेट कर देना, रिलैक्स होकर के मन से पढ़ाई करो। और जिन स्टूडेंट का प्रोविजनल नहीं आता है तो आराम से पढ़ाई करे, इसके बारे में ना सोचे। जब आज मुझे ssp portal वाले से बात हुआ तो ये बात मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगा। जो लोग अपडेट कर चुके हैं फिर से उन्हें अपडेट करने को बोल रहा हूँ और उनका प्रोविजनल एग्जाम फॉर्म आ रहा है। बट कोई बात नहीं है, इस वीडियो को आप लोग जरूर शेयर कर दो सारे सीए फाउंडेशन स्टूडेंट के साथ, ताकि उनका हेल्प हो सके। बाकी कोई भी एडिशनल डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो chartered studies के इंस्टाग्राम पे मैसेज करके। इंस्टाग्राम पे सर्च कर लीजिएगा Chartered Studies, या इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अकेडमी पे अनलॉक 20 फिर से स्टार्ट हो चुका है। ये 20% ऑफर कुछ लिमिटेड समय के लिए रहेगा। तो अगर आप फाउंडेशन का सब्सक्रिप्शन लेना चाहो, इंटरमीडिएट या ca final का, इस बीच में सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 20% का डिस्काउंट मिलेगा। आपको कोड यूज करना है chartered studies 10 coupon code. Unacademy पे आपको पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो सबसे पहले प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। इसके बाद आप जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। सब्सक्रिप्शन का direct link CA foundation, intermediate और फाइनल का मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, उस लिंक पे क्लिक करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड व्यूज मिलेगा। आप यहाँ पे क्लासेस देख सकते हो लाइव भी और साथ में रिकॉर्डेड लेक्चर भी मिलेगा और वहाँ पे अनलिमिटेड एक्सेस। तो आप लोगों को देर नहीं करना है। अगर आप लोग अनअकैडमी से सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो लिमिटेड समय है, 20% का ऑफर मिल रहा है। तो आप लोग चाहो तो क्लास परचेज कर सकते हो। डिटेल के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लें।